नमस्कार आदाब दोस्तों, Hind Voice में आपका स्वागत है। मैं विक्रम। अडानी के खिलाफ जब से हिंडनबर्ग ने अपनी एक रिपोर्ट पेश की है, अडानी की जो शेयर वैल्यू लगातार घट रही है, उनके वो अमीरी में जितने ऊपर थे उससे बहुत ज़्यादा नीचे जा चुके हैं। तमाम तरह की चीज़ें हो रही हैं। सरकार पर पहले कांग्रेस ने आरोप लगाए थे, सरकार ने पल्ला झाड़ लिया था। इस मामले में संसद में बहुत बहस हुई, लेकिन क्या कि बहस जो डिबेट में होनी चाहिए थी वो उस तरह पूरी तरह से नहीं हो पाई। अब इस मामले में जहां पहले मीडिया बोल रहा था, विदेशी मीडिया बोल रहा था, अब जो विदेशी बिलेनियर हैं उन्होंने बोलना शुरू किया है। एक बड़े बिलेनियर हैं, दुनिया के जाने माने अमीर हैं और बहुत अमीर रखते हैं, अमेरिका के रहने वाले हैं, नाम है जॉर्ज सोरोस। उन्होंने एक आरोप लगाया है modi सरकार और अडानी पर, यानी कि बिजनेसमैन जो अडानी है उन पर आरोप लगाया, जिसके बाद हंगामा बच गया। केंद्रीय मंत्री smiriti irani ने मोर्चा खोल दिया और उन्होंने कहा कि भारत के लोकतांत्रिक ढांचे को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। modi जी को जो साफ सुथरे हैं, छवि वाले हैं, उन पर आरोप लगा रहे हैं जो कि बेबुनियाद है और हम इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। हर हिंदुस्तानी को इसका मुंह तोड़ जवाब देना होगा। तो सबसे पहले तो जॉर्ज सोरोस ने जो कहा वो आप जरा सुनिए, उसके बाद जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं smiriti irani जी, उनका भी बयान मैं आप लोगों को सुनाऊंगा।
Modi and business tycoon Adani are close allies.
PM Modi अडानी मुद्दे पर शांत हैं, लेकिन उन्हें विदेशी निवेशकों और संसद में सवालों के जवाब देने होंगे।
Modi is silent on the subject, but he will have to answer questions foreign investors and in parliament.
मुझे उम्मीद है कि भारत में एक लोकतांत्रिक परिवर्तन होगा।
तो जॉर्ज सोरोस का आपने बयान सुना। यहाँ पर जॉर्ज सोरोस ये कहते हुए दिख रहे हैं कि भारत में modi और बिजनेस टाइकून अडानी एक दूसरे के सहयोगी हैं। अडानी ने स्टॉक मार्केट से फंड रेज करने की कोशिश की है जिसमें वो फेल हो गए हैं। modi जी अडानी के इस पर चुप हैं, लेकिन उन्हें विदेशी निवेशकों और संसद में सवालों का जवाब देना होगा। इससे सरकार पर उनकी पकड़ वरना कमजोर हो जाएगी। अब ये बयान आने के बाद हंगामा मच गया। हालांकि कांग्रेस ने भी इसकी निंदा की है कि आप हमारे इंटरनल मामले में दखल ना दे, लेकिन केंद्रीय मंत्री smiriti irani ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उन पर भड़क गई कि हर हिंदुस्तानी को इसका जवाब देना होगा। जॉर्ज सोरोस के बारे में आपको बता दूं कि एक यहूदी बिजनेसमैन है, अमेरिका के बिलेनियर हैं, जाने माने अमीर हैं, टॉप टेन में हमेशा रहते ही हैं। और आपको बता दूं कि इन्होंने सीए और 370 पर भी पहले बयान दिए थे। उस दौरान उन्होंने ये कहा था कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, लेकिन नरेंद्र modi लोकतांत्रिक नहीं है। वो तेजी से बड़ा नेता बनने के अहम वजह मुस्लिमों के साथ की गई हिंसा है और वो इसे हिंदू राष्ट्र की तरफ ले जा रहे हैं। ये उन्होंने पहले भी बयान दिया, कश्मीर पर भी बोला है, 370 पर भी बोला है। पता नहीं भारत पर इतनी नज़र क्यों रखते हैं, भारत के जो इंटरनल मामले हैं उन पर इनकी नज़र क्यों रहती है। और यहीं पर मैं इनकी बात खत्म नहीं करूंगा। ये अपने बयानों की वजह से तो जाने जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि निजी तौर पर बयान दे रहे हैं, कहीं सार्वजनिक मंच पर भी इन्होंने कुछ भी बोलने से कभी परहेज नहीं किया।
दावोस में जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम चल रहा था तब उन्होंने ये कहा था कि दुनिया में राष्ट्रवाद तेजी से बढ़ रहा है और इसका सबसे खतरनाक नतीजा आप भारत में देख सकते हैं। ये इन्होंने दावोस में कहा था सार्वजनिक तौर पर, जहां उन्होंने कहा कि जहां लोकतांत्रिक तरीके से चुने हुए नेता नरेंद्र मोदी नाम लेते हुए एक हिंदू राष्ट्रवादी देश बना रहे हैं, वो कश्मीरों पर बड़ी पाबंदी लगा रहे हैं। उन्होंने PM मोदी पर ये और आरोप लगाया था कि लाखों मुस्लिमों से वो नागरिकता छीन रहे हैं। इन्होंने पहले भी आरोप लगाए हैं। अब जरा स्मृति ईरानी का भी बयान सुन लीजिए कि वो उन्होंने क्या क्या कहा।
एक विदेशी ताकत जिसके केंद्र बिंदु में है एक व्यक्ति जिनका नाम है जॉर्ज सोरोस, उन्होंने ऐलान किया है कि वो हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक ढांचे पर चोट करेंगे। जॉर्ज सोरोस का ये ऐलान कि वो हिंदुस्तान में मोदी को झुका देंगे, हिंदुस्तान की लोकतांत्रिक ढांचे से चुनी हुई सरकार को ध्वस्त करेंगे, उसका मुंहतोड़ जवाब हर हिंदुस्तानी को देना चाहिए।
तो यहाँ पर आपने स्मृति ईरानी का भी बयान सुन लिया, वो भड़की हुई है और कह रहे हैं कि ऐसा कैसे बोल सकते हैं, भारत के लोकतांत्रिक ढांचे को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, हिंदुस्तानी इस बात को बर्दाश्त नहीं करेंगे, हर हिंदुस्तानी को इस बात का जवाब देना होगा। लेकिन अडानी जी पर जिस तरह की चुप्पी बड़े नेता कर, कर रहे हैं वो भी एक सवाल है। खैर इन्होंने जो कहा वो गलत है, इन्हें कोई मतलब नहीं बनता हमारे देश पर उंगली उठाने का। इस पर आप लोगों को जो कुछ कहना है नीचे कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। देखते हैं कि अडानी का मामला कब तक चलता है, लोग इस पर क्या-क्या कहते हैं। किसी और एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।